नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Shiv Mahapuran Upay. मिथुन राशिफल साल 2023। 2023 मिथुन राशि वालों के लिए कितना शुभ और कितना अच्छा परिणाम लेकर आ रहा है, चाहे वो आपके लाइफ का कोई भी क्षेत्र हो, आपका करियर, आपका व्यवसाय, आपकी नौकरी, धन की स्थिति, आपकी जो विद्यार्थी हैं शैक्षणिक स्थिति और आपका प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन, लगभग सब कुछ आज हम आपके साथ विस्तार से साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए मिथुन वालों, आपकी राशि से अष्टम भाव में शनिदेव महाराज हैं और 17 जनवरी को अपना गोचर करते हुए मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में यानी आपके भाग्य स्थान में जाएंगे। तो एक तरफ शनिदेव आपको भाग्यशाली बनाएंगे और दूसरी तरफ आपकी शनिदेव की ढैया भी समाप्त हो जाएगी। तो आपको शनिदेव के द्वारा होने वाले जो अशुभ प्रभाव हैं, जो अभी तक टेंशन में थे आप, जो मुश्किलें बढ़ी हुई थी, वो अब समाप्त हो जाएगी। सर अब हल्का लगने लगेगा, मन का सुकून बढ़ जाएगा। दूसरी तरफ 22 अप्रैल को आपके एकादश भाव में, जो द्वादश दसम भाव में देवगुरु बृहस्पति वर्ष की शुरुआत में है, वो 22 अप्रैल को एकादश भाव में प्रवेश करेंगे और राहु महाराज भी 30 अक्टूबर को आपके एकादश भाव से निकलकर दसम भाव में आएंगे, यानी मीन राशि में। तो यहाँ पर केतु महाराज भी पंचम भाव से निकलकर चतुर्थ भाव में आएंगे। तो जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन होंगे, क्योंकि चार बड़े ग्रह जब राशि परिवर्तन करेंगे तो किन-किन क्षेत्रों में क्या चीज़ों पर प्रभाव ज़्यादा डालेंगे, आज हम आपको विस्तार से बताएंगे और वो चीज़ें जो आपको प्राप्त होकर रहेगी वो भी बताएंगे। तो मिथुन वालों, 2023 आपके जीवन में ढाई साल के बाद या करीब करीब तीन साल के बाद एक अच्छा वर्ष आपके लिए साबित होने वाला है, क्योंकि तीन साल की जो यातना थी, जो मुश्किलें थी, उनसे राहत मिलेगी और ये साल आपके सपनों को साकार करने वाला साल है। वैसे तो आपने सुना होगा कि शनिदेव जाते जाते दे कर जाते हैं और बिल्कुल ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि शनि की ढैया जैसे ही समाप्त होगी, मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी, जो स्वास्थ्य की मुश्किलें थी वो समाप्त होगी, आपके जो करियर, आपका व्यापार है वो अब और बेहतर हो पाएगा, आपका भाग्य भी अब साथ देने लगेगा, क्योंकि भाग्य की प्रबलता हर मुश्किल को आसान कर देगी। तो आपका आत्मविश्वास बढ़ा हुआ है। कुछ मामलों में आपको ध्यान भी देना होगा, क्योंकि लापरवाह तो आप हो ही नहीं सकते। लापरवाह होने से बहुत सारी चीज़ें हाथों से फिसल जाती, इसका आपको ध्यान रखना होगा। देखिए शनिदेव अष्टम भाव में है शुरुआत में ही, वर्ष की शुरुआत में, और 17 जनवरी को जैसे ही वो नवम भाव में जाएंगे, आपकी जो कंटक शनि की स्थिति है वो समाप्त हो जाएगी और जिन कार्यों में अभी तक व्यवधान आ रहे थे वो 17 जनवरी के बाद से जो अटके हुए रुके हुए कार्य थे अब बनने लगेंगे और आपका मानसिक तनाव भी समाप्त हो जाएगा। दूसरी तरफ आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आपका भाग्य हर जगह आपकी मदद कर रहा है। लंबी यात्रा के योग, विदेश जाने के योग, घर से दूर रहने का योग, धर्म कार्य में आप बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व हो पाएंगे। ये सभी चीज़ें आपके जीवन में खुद ब खुद घटित होगा। अगर आप जॉब करते हैं तो तबादले का भी योग है, लेकिन ये आपके लिए खुशियाँ लेकर आएगा। तबादला तो होगा लेकिन प्रमोशन के साथ, तनख्वाह बढ़ने के साथ जो खुशियाँ देगी। लेकिन हाँ, शुरुआत में थोड़ा सा आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, क्योंकि शुरुआत में जैसे कि ठंड का भी मौसम है तो थोड़ा सा ख्याल रखिएगा आप। और पुरानी नौकरी छोड़ने का मन बना सकते हैं, लेकिन जब तक नई नौकरी हाथ में ना आ जाए, अच्छी नौकरी ना मिल जाए, आप संतुष्ट ना हो जाए, पुरानी नौकरी ना छोड़े। वैसे आपकी पुरानी नौकरी भी लंबी चलेगी। अब देखिए, संतान को लेकर थोड़ी बहुत है चिंताएं, पर ज़्यादा आप टेंशन में ना लें। और चलिए हम जानते हैं थोड़ा और विस्तार से। देखिए, 2023 की जो शुरुआत है वो थोड़ा सा उतार चढ़ाव है कुछ कुछ मामलों में, जैसे स्वास्थ्य के मामलों में। लेकिन दूसरी तरफ सही और गलत में भेद बंद कर देंगे तो आपके लिए नुकसानदायक होगा। इसलिए आपको हर जगह आंख कान खुली रखना है कि क्या आपके लिए सही है, क्या गलत है, और हर किसी की बातों पर भरोसा भी नहीं करना है। तो विदेश जाने का मौका मिलेगा, नंबर वन खुशखबरी। लंबी यात्रा के योग बने हुए हैं। भाग्य हर मामले में आपका साथ देगा, आपके साथ खड़ा है। तो ये भाग्य का साथ देना तो सर्वोत्तम खुशखबरी है आपके लिए। परिवार में खुशियां आ रही है। देवगुरु कृपा से क्या होगा, घर में सुख शांति रहेगी और शुभ मांगलिक कार्य भी देवगुरु संपन्न करवाएंगे। ये आपके लिए तीसरी खुशखबरी है। यानी कि अविवाहित हैं तो विवाह तय होता दिखेगा। चारों ओर का वातावरण हर्षोल्लास में रहेगा। और बस आपको थोड़ा सा जो भी आपने अभी तक आपकी गलतियां थी उसको थोड़ा सा सुधारिए। दूसरी तरफ आपकी जो महत्वाकांक्षाएं हैं वो पंख लगाएंगी और इनकम ज़बरदस्त रूप से बढ़ेगी। एक से ज़्यादा स्रोत से धन आएंगे, ये आपके लिए पांचवी खुशखबरी है। और अगर आप नौकरी के लिए आवेदन कर रहे हैं तो इस साल सफलता मिलने की संभावना बढ़ी हुई है। ये छठी खुशखबरी आपके लिए, क्योंकि कंपनी में स्थिति भी मजबूत होगा, सीनियर का साथ मिलेगा, आपकी इनकम बढ़ेगी और आपके काम की वजह से सम्मान भी आपका बढ़ेगा। अब शनिदेव शुरुआत में अष्टम भाव में है, बृहस्पति महाराज दसम भाव में, तो शुरुआती जो समय थोड़ा बहुत भले ही उतार चढ़ाव हो, लेकिन लंबी दूरी की यात्रा भी इस समय हो रहा है और आपको अपने व्यवहार में पॉजिटिविटी लाना होगा। किसी को भी कुछ भी बोल देने से आपको बचना होगा, यानी उल्टा पुल्टा किसी को ना बोले तो अच्छा है।
अब अप्रैल में जैसे ही देवगुरु बृहस्पति आपके एकादश भाव में जाएंगे तो आपके इनकम जो है वो मतलब एक तरफ से धन नहीं आएगा, बल्कि धन आने के जो आपके पास स्रोत हैं वो बढ़ जाएंगे, एक से ज़्यादा स्रोत से धन आएंगे। ये आपके लिए सातवीं खुशखबरी है। नौकरी में भी पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा। जमीन जायदाद के मामलों में थोड़ा सा आपको संभल के रहना है। कोर्ट कचहरी के मामलों में सफलता मिलेगी आपको, ये आठवीं खुशखबरी है आपके लिए। तो देखिए जुलाई के महीने से क्या होगा ना, आर्थिक स्थिति एकदम से आपकी मजबूत हो जाएगी और जो शत्रु विरोधी हैं वो अगस्त के महीने में थोड़ा सा आपको परेशान कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। और सितंबर के महीने में हालांकि शत्रु शांत रहेंगे, मित्रों की सहायता आपको मिलेगी। अक्टूबर का महीना आपके लिए बहुत अच्छा है। अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन प्राप्ति के प्रबल संभावना बनी रहेगी, बनी हुई है, आप इस समय ले सकते हैं। और खासकर जो लोग प्रेम जीवन में हैं उनके लिए नवंबर का महीना बहुत अच्छा है। इस समय लव मैरिज के योग बने हुए हैं और यहाँ तक कि संतान प्राप्ति के योग भी बने हुए हैं जो वैवाहिक जीवन में है। संतान की प्रगति होगी, संतान आपका मान बढ़ाएगा। और दिसंबर के महीने में छोटे मोटे तनाव हैं, छोटे मोटे स्वास्थ्य की मुश्किलें हैं, इसका आप ख्याल रख लीजिएगा। तो कहने का मतलब करियर के मामलों में 17 जनवरी को जैसे ही शनिदेव नवम भाव में प्रवेश करेंगे तो आपका अच्छा समय यहाँ से शुरू हो जाएगा। मनचाही जगह पर आपका तबादला हो सकता है, नौकरी में बदलाव का प्रयास कर रहे हैं तो शनिदेव की कृपा बरसेगी। और 22 अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति के एकादश भाव में जाने से और उनके ऊपर नवम भाव में बैठे शनिदेव महाराज की दृष्टि होने के कारण करियर में आपको सफलता और सफलता एक नया इतिहास गढ़ते हुए आप नजर आएंगे। पर मेहनत करना होगा क्योंकि शनिदेव न्याय के देव हैं, मेहनत करने का फल देते हैं। इस समय आपको पदोन्नति होना भी लगभग आपकी तय है। अब हम विद्यार्थियों को कैसे भूल सकते हैं। देखिए विद्यार्थियों के लिए पंचम भाव में केतु महाराज हैं, शनि महाराज अष्टम भाव में, एकादश भाव में राहु, तो क्या होगा, यहाँ पर थोड़ी बहुत चुनौतियां हैं। लेकिन राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा अक्टूबर में। देवगुरु बृहस्पति 22 अप्रैल को एकादश भाव में आ जाएंगे, तीसरे, पांचवें और सातवें भाव को दृष्टि देंगे। पांचवा भाव अर्थात बुद्धि का विद्यार्थियों का भाव है और देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि होने के कारण आप 22 अप्रैल के बाद प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो कोई बड़ा तोहफा मिलेगा। विद्यार्थियों को वर्ष की शुरुआत से ही तोहफा मिल रहा है। जो उच्च शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं उनके लिए भी अच्छा है। 17 जनवरी के बाद आपके प्रभाव में वृद्धि होगा और उच्च शिक्षा में सफलता अप्रैल में दिखता हुआ आपको मिलता हुआ दिख रहा है। वैसे घर से दूर जाकर पढ़ाई लिखाई भी करना चाहते हैं तो इसमें अच्छा है। तो सरकार से लाभ होने की प्रबल संभावना है आपके लिए 2023 में। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर इस समय आपके बैंक बैलेंस ज़रूर बढ़ेंगे, आप ये लिख कर ले सकते हैं, क्योंकि ये पीरियड आपके लिए बहुत अच्छा है, लाभ का वक्त है। तो फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें और अपने राशि के स्वामी को थोड़ा मजबूत करें। ओम बुम बुधाय नमः। रोज सुबह स्नान करने के बाद कम से कम पाँच बार जप कीजिएगा और संभव हो तो अगर आपको लगे कि स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत मुश्किलें हैं तब आप श्री राम रक्षा स्तोत्र का पाठ रोज सुबह कर सकते हैं या सुन भी सकते हैं। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।